जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो NDA एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आज हम बात करेंगे आपकी कट ऑफ को लेकर कि जब आप NDA की तैयारी शुरू करते हैं तो इसके एग्ज़ाम में आपको कितने मार्क्स लाने होते हैं और एग्ज़ाम के बाद एसएसबी इंटरव्यू में और final selection लेने के लिए आपको मिनिमम कितने नंबर लाने होंगे, कितने मार्क्स आपको लाने होंगे ताकि आपका final selection हो जाए, फाइनल मेरिट में आपका नाम आ जाए। तो इस वीडियो में आज हम इसकी step by step full detail जानकारी आपको प्रोवाइड करवाने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो साथियों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि अगर आप NDA से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं, इसकी छोटी से छोटी जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी और इसकी जो भी अपडेट्स होती हैं, इसकी वैकेंसीज़ को लेकर, इसके रिजल्ट को लेकर सभी अपडेट्स हम अपने चैनल पर सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाते हैं। इसीलिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत हेल्प करने वाला है ये चैनल। तो चलिए साथियों, अब आते हैं अपना सीधे पॉइंट पर। दोस्तों, यहाँ पर आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ NDA ki previous year की cut off marks कि NDA के किस साल की कितनी कट ऑफ आपकी गई है आपके रिटन एग्ज़ाम की। तो साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, NDA के सबसे पहले फेज़ में आपका होता है एग्ज़ाम। एग्ज़ाम जो होता है वो टोटल 900 नंबर का होता है। तो यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं कि जो 2016 की कट ऑफ गई है यहाँ पर रिटन एग्ज़ाम की 900 में से 288 जिसके मार्क्स थे उसका Selection हुआ था। यहाँ पर 288 कट ऑफ गई थी। 2017 में 342 वही कट ऑफ गई थी। 2018 में 338, 2019 में 342, 2020 में 355, 2021 में 343 और 2022 में जो आपकी कट ऑफ गई है NDA 1 की वो गई है 360 यानी कि 360 नंबर। 900 मार्क्स में से जिस कैंडिडेट के 360 नंबर थे उसका Selection आपका हुआ था NDA 1 के लिए। तो यहाँ पर NDA 1 एग्ज़ाम की जो कट ऑफ है प्रीवियस ईयर की, इसको आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। और यहाँ पर आप एक चीज़ बहुत ही अच्छे से देख रहे होंगे, समझ रहे होंगे कि हर साल आपकी जो कट ऑफ है वो इंक्रीज़ हो रही है। 2016 से 17 में, 17 से 18 में, यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर आपका कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ पर आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपकी जो कट ऑफ है वो कितनी जाने वाली है। यहाँ पर NDA 1 की मैंने कट ऑफ दिखाई है, अब दिखाता हूँ मैं NDA 2 की। यहाँ पर आप NDA 2 की भी देख सकते हैं, 2016 में 229, 2017 में दो 2018 में 325, 19 में 346, 2020 में 355 और 2021 में भी 355 गई है NDA टू एग्ज़ाम की। यहाँ पर NDA में साल में दो एग्ज़ाम होते हैं, NDA वन, NDA टू। तो ये NDA टू के एग्ज़ाम की कट ऑफ है यहाँ पर रिटन एग्ज़ाम की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको 355 पिछले साल जो कट ऑफ गई है 2021 की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम बात करते हैं फाइनल कट ऑफ की। दोस्तों फाइनल कट ऑफ जारी होती है जब आप एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं तो आपको एसएसबी इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। तो एसएसबी इंटरव्यू प्लस एग्ज़ाम, उसके बेस पर फाइनल मेरिट लिस्ट जारी होती है। तो 1800 में से जिस कैंडिडेट के 2016 में 656 नंबर आए थे उसका final selection हुआ था। 2017 में यही कट ऑफ 708, 2018 में 705, 2019 में 704, 2020 में 723, 2021 में 709 और ये कट ऑफ 2022 में गई थी आपकी 720 NDA वन एग्ज़ाम की। तो आप अनुमान लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो फाइनल कट ऑफ है वो लगभग 720 नंबर के आसपास आपकी इस बार भी जा सकती है। तो कम से कम आपको 720 से 740 नंबर के बीच में आपको अपने मार्क्स लेकर आने होंगे। और यहाँ पर बात करें NDA टू एग्ज़ाम की, तो NDA टू एग्ज़ाम की 2021 की जो कट ऑफ गई थी वो 726 गई थी। तो आपको इसी बेस पर अपनी तैयारी करनी है। आप देख सकते हैं हर साल जो आपका कंपटीशन है वो इंक्रीज़ होता जा रहा है। तो यहाँ पर 726 से प्लस ही आपकी कट ऑफ जाने वाली है। फाइनल कट ऑफ की बात मैं कर रहा हूँ। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके एग्ज़ाम की, तो यहाँ पर जो आपके रिटन एग्ज़ाम की कट ऑफ है वो 900 में से 360 गई थी पिछली बार 2022 में। तो इस बार भी आपकी इतनी ही जाने वाली है। 360 से कम कट ऑफ तो आपकी जाने वाली नहीं है, क्योंकि हर साल इसका जो कंपटीशन है वो बढ़ता जा रहा है। तो 360 प्लस आपको नंबर गेन करने होंगे आपके 900 में से NDA के एग्ज़ाम में। तो आपको एक टारगेट लेकर चलना है, अपना एक टारगेट बनाना है कि मुझे कम से कम इतने मार्क्स चाहिए ही चाहिए। तो ये चीज़ आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कंटिन्यू इसकी तैयारी करनी होगी। हर सब्जेक्ट पर आपकी कमांड होनी चाहिए, चाहे वो मैथ हो, चाहे वो इंग्लिश हो और चाहे वो जीके हो। तो सभी सब्जेक्ट पर आपको अपनी कमांड लेकर चलनी है और यहाँ पर अपने पूरे तरीके से कंटिन्यू मेहनत करनी है। अगर आप कंटिन्यू मेहनत करते हैं, डेली इसको स्टडी करते हैं, तो आप इसके एग्ज़ाम को ईजीली क्रैक कर जाओगे, कोई भी दिक्कत यहाँ पर आपको नहीं होगी। दोस्तों यहाँ पर आपका एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक आने वाला है, इसीलिए अगर आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो, तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। और ऐसे ही वीडियोस, ऐसी ही नॉलेज जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और छोटी से छोटी अपडेट हम NDA की अपने चैनल पर डालते हैं, इसीलिए आप चैनल पर बने रहना। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।